नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे I S one seven eight six two thousand eight, जो कि रीअफर्म हुआ 2018 में। ये इंडियन स्टैंडर्ड्स है HYSD Bars का। HYSD Bar हम कहते हैं high yield strength deformed bars, ठीक है। तो चूंकि इसकी यील्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है इसीलिए इसको HYSD Bars बोला जाता है। जैसा कि आप जानते हैं HYSD Bar, या इसको हम TMT Bar भी बोलते हैं, या छड़ भी बोलते हैं, सरिया भी बोलते हैं कॉमन लैंग्वेज में। तो ये हमारे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का एक बहुत बहुत बड़ा कंपोनेंट है। जिस तरह सीमेंट बड़ा कंपोनेंट है, उसी तरह स्टील भी एक बहुत बड़ा कंपोनेंट है और बहुत लार्ज स्केल में इसका यूज कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में किया जाता है। इसीलिए सभी लोगों को जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, चाहे उसका मिस्त्री हो, चाहे लेबर हो, सुपरवाइजर हो, इंजीनियर्स हो, मैनेजर्स हो या सप्लायर्स हो, सभी को इसके बारे में पता होना चाहिए कि जो हमारा इंडियन स्टैंडर्ड्स 1786 है उसमें क्या-क्या स्पेसिफिकेशंस दिए हुए हैं HYSD Bar यानी TMT Bar को। HYSD Bar को हम TMT Bar इसीलिए बोलते हैं, TMT मतलब होता है आपका TMT is thermomechanically treated, thermomechanically treated, इसीलिए इसको TMT भी बोलते हैं कई जगह। वो एक अलग टेक्नोलॉजी है, उसके बारे में कभी बात करेंगे डिटेल में। लेकिन फिलहाल जो <clears throat> हमारा, हमारा जो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड है वो HYSD Bar में जो है हमें, हमें जो मेन मेन चीज जो जानने की आवश्यकता है उसके बारे में मैं बात करना चाहूँगा। वो ये है कि इसके ग्रेड, हमारा जो इंडियन स्टैंडर्ड है I S 1786, वो हमारा H D, HYSD Bar को 4 डिफरेंट ग्रेड में और उसके अलग-अलग सब ग्रेड्स में डिवाइड करता है, ठीक है ना। अगर आप टेबल 3 देखेंगे इस स्टैंडर्ड का, ये बहुत लंबा स्टैंडर्ड है, सभी पॉइंट्स डिस्कस कर, डिस्कस करना संभव नहीं है। मैं कुछ-कुछ जो मेन मेन जो हमारा इंडस्ट्री में यूज होता है कंस्ट्रक्शन में, उसकी मैं बात करूंगा। तो ये ग्रेड जो है आपके मेनली जो ग्रेड है वो क्या है, Fe 415, Fe 415D और Fe 415S, ठीक है। तो ये जो Fe 415 है ये पहले से बहुत दिनों से है, इसको बाद में Fe 415D और S इसको ऐड किया गया था। इसमें जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स वो जानते हैं कि 415 क्या है, it is the, it is the 0.2% proof stress या यील्ड स्ट्रेस। अगर यील्ड नहीं मिलता है तो four one five, 415 newton पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। This is the yield strength of the steel. दूसरा जो ग्रेड है दूसरा जो ग्रेड है वो है Fe 500, Fe 500D और Fe 500S। क्या डिफरेंस है दोनों में? इसका यील्ड स्ट्रेंथ कम है, इसका ज़्यादा है, मतलब ये सुपीरियर क्वालिटी का स्टील है। तीसरा जो आता है इससे सुपीरियर वो होता है Fe 550 और Fe 550D। 550 में आपका S नहीं आता है, ये ग्रेड नहीं आता है, ये सिर्फ 550 आएगा। चौथा जो ग्रेड है वो होता है Fe 600 और Fe 600D, ठीक है दोस्तों। और पांचवा एक जो आता है वो होता है Fe 650। 650 में D और S कोई भी कैटेगरी नहीं आता है। तो इसकी हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, हम जो है इन्हीं चार कैटेगरी जो है, चार ग्रेड, इसी में जो है हमारा कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का काम चलता है। अब आप देखिए ये जो ग्रेड है Fe 415, ये आजकल ऑब्सोलीट हो चुका है। ध्यान से देखिएगा मैं जो बोल रहा हूँ, ये स्टील आपको बहुत कम मार्केट में मिलेगा, क्योंकि हमारा जो <clears throat> रोलिंग टेक्नोलॉजी और जो जो स्टील इंडस्ट्री है वो इतना हाईटेक हो चुका है और इसकी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस इतने सोफिस्टिकेटेड हो चुके हैं, इतने ऑटोमेटेड हो चुके हैं कि हम जो है ये 500 मिनिमम स्ट्रेंथ जनरेट कर रहे हैं। तो ये चूंकि हालांकि स्टैंडर्ड में ये है Fe 415 यूज भी होता है कि माइल्ड स्टील में यूज होगा या कुछ यूज होगा, लेकिन ये ऑब्सोलीट हो चुका है। जो अभी हम यूज कर रहे हैं कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में वो ये यूज कर रहे हैं। आपने देखा होगा आपके साइट में या तो 500 का सरिया आता है, 500D का आता है। ये भी कंस्ट्रक्शन में बहुत कम यूज होता है, ये यूज होता है, ये यूज होता है और ये यूज होता है, ठीक है दोस्तों। तो हम जो इंडस्ट्री में यूज करते हैं कंस्ट्रक्शन सेक्टर में, ये चार तरह के सरिया यूज करते हैं। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि ये 500 क्या है और ये 500D क्यों है और ये 500S क्या है, इसके बारे में हम थोड़ा थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। ज़्यादा डिटेल में जाने का समय नहीं है क्योंकि ये अपने आप में एक टेक्नोलॉजी है। तो हमारा जो सरिया होता है वो जनरली आपका Fe 500 या Fe 500D। तो हम जो साइट में यूज करते हैं, हमारे BOQ के स्पेसिफिकेशंस में भी लिखा होता है, जो गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं उनमें लिखा होता है 500 या 500D या 500 Fe 550 और Fe 550D। अब आप देखिए 500 ये भी है, 500 ये भी है, यानी इसका यील्ड स्ट्रेंथ सेम है, यील्ड स्ट्रेंथ में कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। यानी इस ये जितना प्रूफ 0.2% प्रूफ स्ट्रेस भी अगर आप निकालेंगे तो इसका जितना आएगा 500 का उतना ही इसका भी आएगा, लेकिन इसका एक केमिकल कंपोजिशन चेंज हो जाता है और इसकी रिक्वायरमेंट चेंज हो जाती है, इसमें डक्टिलिटी ज़्यादा होता है। बाकी जो फिजिकल, फिजिकल पैरामीटर्स हैं, जैसे इस, इसका जो हम टेस्ट करते हैं तो पहले इसका निकालते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ, ठीक है ना, उसके बाद निकालते हैं bend rebend test, bend and rebend test, ठीक है। तो जो टेंसाइल टेस्ट है उसमें जो है रिक्वायरमेंट सेम है, तो ये ग्रेड और ये ग्रेड दोनों का टेंसाइल स्ट्रेंथ सेम है, लेकिन इसकी डक्टिलिटी ज़्यादा होती है, ठीक है। जो इंडियन स्टैंडर्ड में जो प्रेस्क्राइब कर रहा है उसमें ये कह रहा है कि आपका 500D की 5 की जो है 5% है, ये 5% है, और 500S की जो है 8% है इलोंगेशन, ठीक है। मिनिमम मतलब मिनिमम 5% इलोंगेशन होगा एट मैक्सिमम फोर्स। उसी तरह इसका भी है 5%, ठीक है दोस्तों। तो टेंसाइल स्ट्रेंथ सेम होगा, इलोंगेशन इसकी ज्यादा होगी, मतलब क्या हुआ कि ज्यादा डक्टाइल स्ट्रक्चर अगर आपको चाहिए, ठीक है, तो आपको डी और एस सरिया यूज करना होगा। यानी ज्यादा अर्थक्वेक रेजिस्टेंट बिल्डिंग चाहिए, बिल्डिंग की डक्टिलिटी ज्यादा होनी चाहिए अगर, तो उस केस में हम डी और एस सरिया यूज करते हैं। अदरवाइज 500 या 500D, 550 या 550D, बस इतना में ही हमारा काम चल जाएगा। आपको ये इंश्योर करना है कि 500।